हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 9th का जो पेपर है गणित का वार्षिक परीक्षा के लिए, उसके बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रोल नंबर लिखना है, इधर आपको टाइम और क्वेश्चन दे रखे हैं, इधर आपको प्रिंटेड पेज और मैक्सिमम मार्क्स दे रखे हैं। यहाँ पे आपके निर्देश दे रखे हैं। जो पहला है सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, दूसरा है प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, नेक्स्ट है प्रश्न संख्या छः से छब्बीस तक आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, और चार नंबर है ग्राफ पेपर की आवश्यकता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं भागे से। पहला क्वेश्चन है बारह का एक बटा छः है, तो बारह का एक बटा छः होता है तीन, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, शंकु का आयतन होगा, तो ये फॉर्मूला है सीधा, तो आपको सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए। तो शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन pi r square h, option number A. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, मूल बिंदु के निर्देशांक हैं, तो इसका आंसर है जीरो कॉमा जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बहुपद फोर एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स क्यूब प्लस दो एक्स प्लस एक की घात है, तो घात आप देख सकते हैं सबसे बड़ी घात कौन सी है, तीन, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक त्रिभुज के दो कोण तीस डिग्री और साठ डिग्री हैं, तो इसका तीसरा कोण क्या होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक दे रखा है तीस, एक दे रखा है साठ, तो बचे कितने, सिक्सटी और थर्टी नाइन्टी, तो बचे कितने नाइन्टी, तो इसका आंसर है option number A ninety degree. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है एक बटा चार प्लस तीन बटा चार क्या होगा, तो दोनों का अगर लघुत्तम लेंगे तो नीचे आएगा चार, ऊपर एक प्लस तीन यानी कि चार बटा चार, तो चार में चार का भाग देंगे तो आंसर आएगा एक, तो आपका एक सही है। सेकंड है बिंदु तीन चार में भुज का मान है। थर्ड है एक बटा सौ का मान क्या होगा, तो एक बटा सौ का मान होता है जितने जीरो नीचे होते हैं उतने पॉइंट के बाद में वो वैल्यू आती है, यानी कि एक वैल्यू ये रही खुद एक, इससे पहले एक जीरो और लगा देंगे और यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, तो इसका आंसर है option number zero point zero one. Next है बेलन के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल पूछा है तो two pi r into r plus h. Next है फिफ्थ नंबर, प्रायिकता का अधिकतम मान कितना होता है, तो प्रायिकता का अधिकतम मान कितना होगा, वन।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, सत्य सत्य बताना है आपको। तीन एक्स प्लस सात एक रेखिक पद है, बिल्कुल सही है। दूसरा है एक बटा चार का दशमलव रूप जीरो पॉइंट दो पाँच है, तो ये भी एकदम करेक्ट है। तीसरा है एक त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, आधार इंटू ऊंचाई, ये बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, दो कॉमा पाँच कॉमा सात कॉमा छः कॉमा सात कॉमा सात कॉमा दो में बहुलक सात है, तो बहुलक वो होता है जिसकी सबसे ज़्यादा पुनरावृत्ति होती है। तो दो की पुनरावृत्ति दो बार हो रही है और सात की पुनरावृत्ति तीन बार हो रही है, तो इस ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर, किसी घटना की प्रायिकता का मान ऋणात्मक भी हो सकता है, तो ये बिल्कुल गलत है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram channel का लिंक है, उसे भी फॉलो करके रखें, जिससे वहाँ से भी आपको सारी अपडेट और पीडीएफ वगैरह मिल सके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें आपको एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। तो पहला है, हीरोन के सूत्र में अर्ध परिमाप एस का सूत्र क्या होता है? तो एस का सूत्र होता है एस बराबर A plus B plus C बटा दो। यहाँ पे ए बी सी क्या है? त्रिभुज की तीन भुजाओं की लंबाइयाँ हैं। नेक्स्ट है सेकंड नंबर, दो बट दो पे पावर चार का मान क्या होता है? तो दो पे पावर चार का मान होता है दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, यानी कि सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, किसी चतुर्भुज के कितने शीर्ष होते हैं? तो चतुर्भुज के चार शीर्ष होते हैं। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर, प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा? तो प्रथम पांच प्राकृत संख्याएं ले रहे हो आप, तो उसका माध्य उनके बीच की संख्या होगी जो आप ले रहे हैं। जैसे अगर आपने लिया A, A plus one, A plus two, A plus three, A plus four, ये आपकी प्राकृत संख्या हो गई, तो आपका माध्य क्या होगा? बीच की संख्या। नेक्स्ट है, एक सिक्के को उछालने पर चित्त आने की प्रायिकता क्या है? तो एक सिक्के उछालने पर पॉसिबिलिटी कितनी होती है? दो। तो चित्त आने की प्रायिकता कितनी है? एक बटा दो।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। उससे पहले हम आपको बता दें, अगर जल्दबाजी में मुंह से कोई गलत उत्तर निकल गया हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं, हम उसे करेक्ट कर देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सही जोड़ी बनानी है आपको ए की बे से। तो पहला है माइनस सात प्लस बारह, तो ये कितना होता है? प्लस का पाँच, ऑप्शन नंबर लास्ट का। नेक्स्ट है दो बटा दस, दो बटा दस क्या होता है? एक बटा पाँच, और एक बटा पाँच का मतलब क्या होता है? पॉइंट दो, तो ये है ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट है दो बटा तीन प्लस दो बट प्लस एक बटा तीन, तो लघुत्तम सेम है, दो प्लस एक कितना हो जाएगा? तीन, तीन बटा तीन कितना होता है? एक, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है माइनस चार इंटू पाँच, ये कितना होगा? माइनस का बीस। यह है छत्तीस इंटू एक बटा तीन, तो ये कितना होगा? बारह। तो ये थे क्वेश्चन नंबर फाइव के आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स है आरोही क्रम में लिखिए। तो आरोही क्रम होता है छोटे से बड़ा, तो सबसे छोटा कौन सा है? एक पॉइंट नौ, दूसरा चार पॉइंट पाँच, तीसरा पाँच पॉइंट एक, चौथा पाँच पॉइंट चार। ये आपका हो गया आरोही क्रम। अगर आपको ये नहीं आता है तो अथवा में दूसरा है अवरोही क्रम। अवरोही क्रम का मतलब होता है बड़े से छोटा, तो बड़ा कौन सा है? सबसे पहले ये आएगा फर्स्ट नंबर पे, फिर आएगा ये सेकंड नंबर पे, ये थर्ड नंबर पे, और लास्ट में ये फोर्थ नंबर पे। क्वेश्चन नंबर सेवन है बिंदु चार कॉमा माइनस एक व तीन कॉमा आठ के भुज व कोटि लिखिए। अथवा के अंदर दूसरा क्वेश्चन है जिसे आप देख सकते हैं, किस चतुर्थांश में बिंदु माइनस तीन कॉमा पाँच या सॉरी व चार कॉमा माइनस तीन स्थित है। तो ये आपने बना लिया। अब आपको अंकित करना है, तो माइनस तीन कॉमा पाँच किधर आएगा? इस तरफ सेकंड फेज में, और चार कॉमा माइनस तीन किधर आएगा? आपके फोर्थ फेज में। यहाँ पर आएगा चार कॉमा माइनस तीन और इधर आएगा माइनस तीन कॉमा पाँच। नेक्स्ट है पूरक कोण किसे कहते हैं, और अथवा में दूसरा क्वेश्चन है प्रतिवर्ती कोण समझाइए। तो ये सारे लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बताइए। तो सारे लॉन्ग क्वेश्चन हैं, आप इनके फॉर्मूले याद कर लें और फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दें, आपके आंसर निकल जाएंगे। यहाँ पर लिखना पॉसिबल नहीं होगा, हम आपको क्वेश्चन बता देते हैं सारे लॉन्ग क्वेश्चंस।
अथवा में दूसरा क्वेश्चन है, बेलन व शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लिखिए। ये देखिए सूत्र पूछा है डायरेक्ट, तो आप सूत्र लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर दस है, उन आंकड़ों के दो उदाहरण दीजिए जिन्हें आप अपने दैनिक जीवन में एकत्रित कर सकते हैं, अथवा दिए गए आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इनको क्रम में लिखना है। क्रम में लिखने के बाद में आपको देखना है बीच में कौन सी संख्या है। तो one two three four five, तो इनका माध्य कितना हुआ तीन। प्रश्न संख्या ग्यारह है, संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए। तो आपको संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है। यह आपकी संख्या रेखा हो गई, यहाँ पे जीरो होता है, यहाँ पर वैल्यू बढ़ती जाती है और इधर वैल्यू कम होती जाती है। अब तीन बटा चार का वैल्यू क्या होती है, तीन बटा चार की वैल्यू होती है पॉइंट सेवन फाइव। तो पॉइंट सेवन फाइव कहाँ आएगा, वन और टू के बीच में, सॉरी जीरो और वन के बीच में आएगा। तो आपकी वैल्यू यहाँ पर आएगी तीन बटा चार की। और दो बटा सात क्या होता है, दो बटा सात होता है पॉइंट वन, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे आएगी। आपको लाइन खींचनी है, उसके बाद में हर टुकड़े के बीच में, यानी कि टुकड़ा बोले तो एक और दो के बीच में, दो जीरो एक के बीच में, मतलब हर एक के गैप पे आपको दस लाइनें खींच ली यहाँ पे, दस टुकड़े। फिर उस हिसाब से आपको करना है। जैसे पॉइंट यह है पॉइंट टू के समथिंग आएगा ये दो बटा सात, तो आपकी वैल्यू दूसरी लाइन पे आएगी। और ये पॉइंट सेवन फाइव है तो आपकी वैल्यू सात और आठवीं लाइन के मिडल में आएगी। अथवा में क्वेश्चन दे रखा है, आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। आपको दे रखे हैं छोट बड़ा छोटा बराबर, इनसे आपको फिल करना है, ग्रेटर देन लेस देन और इक्वल टू से। तो पहला है ट्वेंटी फोर बाई थर्टी और इधर दे रखा है सिक्स बाई टेन, तो इनको आप फिल कर लें इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह है, y square minus two y plus one के लिए पी जीरो, पी वन और पी टू ज्ञात कीजिए। तो आपको वैल्यू पुट करनी है, y की जगह जीरो, एक और दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x minus one four x square plus three x square minus four x plus k का एक गुणनखंड है तो k का मान निकालना है आपको। K का मान कैसे निकालेंगे, x minus one इसका एक गुणनखंड है तो x की वैल्यू क्या आ गई वन, तो x की वैल्यू वन रखेंगे आप तो आपकी वैल्यू आ जाएगी। यहाँ देखिए वन रखने में ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा प्लस का थ्री, ये हो जाएगा माइनस का फोर, ये हो जाएगा प्लस का के और बराबर में जीरो। तो चार से चार कट गया और इधर जाके के की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस तीन।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक त्रिभुज के कोण दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है तो त्रिभुज के सभी कोणों के मान ज्ञात कीजिए। तो आप इसको इजीली कर सकते हैं। ये देखिए, ये त्रिभुज है, इसकी वैल्यू टू एक्स, इसकी थ्री एक्स और इसकी चार एक्स, तो टोटल कितनी वैल्यू हो गई, टोटल हो गई नाइन एक्स। और आपको पता है ये किसके बराबर होता है, वन एट्टी के। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। तो एक कोण कौन सा हो गया चालीस डिग्री, ये कोण कौन सा हो गया सिक्सटी डिग्री, और ये कोण कितना हो गया अस्सी डिग्री। तो ये तीनों कोणों के मान है। ये और के अंदर क्वेश्चन है, आकृति ए बी और सी डी परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं या प्रतिच्छेद कर रही हैं। यदि कोण ए ओ सी अनुपात कोण सी ओ बी चार अनुपात पाँच में है तो सभी कोणों के मान ज्ञात कीजिए। इजी क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हैं, आप इसे कर लीजिए। अगर नहीं आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दें। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो दर्शाइए वह आयत है। नेक्स्ट और के अंदर क्वेश्चन है, दर्शाइए कि यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें तो वह समचतुर्भुज होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गुणनखंड ज्ञात कीजिए बारह एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस वन के। तो आप पहले बीच वाले के टुकड़े कीजिए, फिर इन दोनों में कॉमन लीजिए जो आपने टुकड़े करें, और फिर सेकंड के कॉमन ले लीजिए, उससे आपके गुणनखंड आ जाएंगे। अथवा में क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब का प्रसार करना है आपको। सिक्सटीन नंबर है, कार्तीय तल में बिंदु तीन कौमा एक, जीरो कौमा पाँच, माइनस तीन कौमा माइनस पाँच व माइनस दो कौमा चार को दर्शाइए। अथवा में क्वेश्चन है, आकृति देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है बिंदु डी के कोटि, सेकंड है बिंदु ए का भुज, नेक्स्ट है बिंदु बी किस चतुर्थांश में है, और फोर्थ है निर्देशांक माइनस पाँच कॉमा माइनस दो द्वारा पहचाना गया बिंदु। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, दर्शाइए किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण सिक्सटी डिग्री होता है। अथवा क्वेश्चन है, ये ऊपर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के दे रखा है जिसमें आपको दर्शाना है। ये और का क्वेश्चन है जिसमें आपको निकालना है, सॉरी दर्शाना है कि त्रिभुज ए बी सी का एक समद्विबाहु त्रिभुज है जहां ए बी बराबर ए सी है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, आपको सिद्ध करना है कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, अथवा सिद्ध कीजिए कि यदि सर्वांगसम वृत्तों की जीवाओं द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण बराबर हो तो जीवाएं बराबर होती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, सिक्सटी डिग्री का कोण बनाकर उसका समद्विभाजक खींचिए, अथवा निम्न मा, मापों को कोणों की रचना कीजिए। तो पहला है थर्टी डिग्री और दूसरा है पैंतालीस डिग्री। इन कोणों की आपको रचना करनी है। नेक्स्ट देखते हैं question number twenty. Question number twenty है, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं आठ सेंटीमीटर, ग्यारह सेंटीमीटर व तेरह सेंटीमीटर है। इसको आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। क्षेत्रफल किससे ज्ञात करेंगे? हीरो के सूत्र से ज्ञात करेंगे। अथवा क्वेश्चन है, एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप तीस सेंटीमीटर है, उसकी बराबर भुजाएं बारह सेंटीमीटर लंबाई की हैं, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ये भी हीरो के सूत्र से ज्ञात करेंगे आप। इक्कीस नंबर है, एक बेलनाकार बर्तन के आधार की परिधि 132 सेंटीमीटर और उसकी ऊंचाई 25 सेंटीमीटर है। इस बर्तन के में कितने लीटर पानी आ सकता है? अथवा क्वेश्चन है, किसी शंकु की ऊंचाई 21 सेंटीमीटर है, तिर्यक ऊंचाई 28 सेंटीमीटर है, इसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो आयतन आपको बताया था शंकु का एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, उसमें आपको वैल्यू पुट करनी है। ये तिर्यक ऊंचाई की लंबाई दे रखी है, आपको ऊंचाई ज्ञात करनी है एच, ये एल की एल दे रखा है, आपको एच निकालना है पहले, फिर फॉर्मूले में पुट करना है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सरल कीजिए मतलब सॉल्व कीजिए। पहला है तीन बटा पाँच प्लस छः बटा सात, दूसरा है ग्यारह बटा बारह माइनस तीन बटा चौबीस। इसको ईजिली कर सकते हैं आप। देखिए इसका लघुत्तम लेंगे आप तो लघुत्तम कितना आ जाएगा इसका पैंतीस, इधर कितना हो जाएगा इक्कीस और ये प्लस में इधर कितना हो जाएगा तीस, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी fifty one upon thirty five. Next है ग्यारह बटा बारह माइनस तीन बटा चौबीस, इसका एलसीएम लेंगे तो चौबीस आ जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा बाईस और इधर तीन, इसको कट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर, ये इसका आंसर है। ये और के अंदर क्वेश्चन है, अगर वो नहीं होते हैं आपसे तो ये सरल कर दीजिए। इसका एलसीएम कितना होगा सेवेंटी टू, ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन और ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। इनको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा ये forty three upon seventy two. Next है इसका एलसीएम लेंगे ये फिफ्टीन हो जाएगा, इसका हो जाएगा ट्वेंटी और इसका हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन इसका आंसर। नेक्स्ट है question, question number twenty three, find the perimeter of the given figure. आपको परिमाप ज्ञात करना है, पहला इसका दूसरा इसका। परिमाप कैसे निकालते हैं, सारी भुजाओं को जोड़ना होता है, आपका परिमाप निकल जाता है। आगे बढ़ते हैं और के अंदर क्वेश्चन है, रहीम ने एक घंटे के तीन बटा छः भाग तक व्यायाम किया, जबकि रोहित ने एक घंटे के तीन बटा चार भाग का तक व्यायाम किया। किसने कितने अधिक समय तक व्यायाम किया? इजी क्वेश्चन है, इसको कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हल करना है आपको। पहला इसको मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री फाइव ये इसका आंसर। इसी प्रकार दूसरे को कर लीजिए। अथवा में क्वेश्चन है, निम्न को संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए योग कीजिए। पहला है पाँच प्लस माइनस ग्यारह, दूसरा है माइनस चार प्लस आठ प्लस माइनस चार। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एक महीने के एक परिवार द्वारा जिसकी मासिक आय बीस हज़ार रुपये है, विभिन्न पदों पर किए गए व्यय निम्नलिखित हैं। ये व्यय दे रखे हैं आपको, भोजन पर, शिक्षा पर, कपड़े पर, मकान किराए पर, अन्य पर, और ये बचत दे रखी है आपको। तो आपको क्या करना है, उपरोक्त को निरूपित करने के लिए दंडारेख खींचिए, दंडारेख बनाना है आपको। ये और के अंदर क्वेश्चन है जिसमें आपको बारंबारता सारणी से नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये वर्ग अंतराल दे रखा है या बारंबारता दे रखी है। आपको पहला सवाल पूछा है इसमें वर्ग अंतरालों की माप क्या है। सेकंड है किस वर्ग अंतराल की बारंबारता सबसे अधिक है। थर्ड है किस वर्ग अंतराल की बारंबारता सबसे कम है। फोर्थ नंबर है किन दो वर्ग अंतराल की बारंबारता एक ही है। और फिफ्थ है प्रथम वर्ग अंतराल की निम्न सीमा क्या है। तो इजी क्वेश्चन है, किन दो वर्ग अंतरालों की बारंबारता एक ही है, तो ये देखिए इसका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट है किस वर्ग अंतराल की बारंबारता सबसे कम है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। किस वर्ग अंतराल की बारंबारता सबसे अधिक है, तो 140 इसकी। प्रथम वर्ग अंतराल की निम्न सीमा क्या है, तो निम्न सीमा इसकी कितनी है, हंड्रेड। वर्ग अंतरालों की माप कितनी है, तो वर्ग अंतराल की माप कितनी दे रखी है, ट्वेंटी फाइव। तो ये सारे क्वेश्चनों के आंसर हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, एक पासे को एक हज़ार बार फेंकने पर प्राप्त परिमाणों एक दो तीन चार पाँच और छः की बारंबारता निम्न सारणी में दी गई है। इधर आपको परिणाम दे रखा है, इधर बारंबारता दे रखी है पर, और आपको क्वेश्चन पूछा है प्रत्येक परिमाप के प्राप्त होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आप दूसरा क्वेश्चन देख सकते हैं। ये अथवा के अंदर दूसरा क्वेश्चन है, एक सिक्के को एक हज़ार बार उछालने पर निम्नलिखित बारंबारताएं प्राप्त होती हैं, चित्त चार सौ पचपन और पट पाँच सौ पैंतालीस। तो प्रत्येक घटना की प्रायिकता अभी कल कीजिए। तो ये थे सारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए सारे क्वेश्चनों को देखें। आपसे दोबारा बोल रहे हैं, सारे क्वेश्चनों को देख लें, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दें जिससे वो भी तैयारी कर सकें। और आपसे दोबारा रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सभी को best of luck, thank you.